गमंड ये एक ऐसा पाप है, एक ऐसी बला है, जो हम विश्वासियों को तंग कर सकती है और करती भी है ये आपके जीवन में, मेरे जीवन में परमेश्वर के प्रती, दुसरों के प्रती, अपने आपके प्रती एक विरोधा भास पैदा करती है जब हमारे जीवनों में घमन की बात आ जाती है चाहे हम अपने जीत की घमन करें अपने बहुत अच्छे गायक होने की वज़ा से घमन करें अच्छा प्रचार करने वाले पैसा धेर सारा हो या दिखने में बहुत अच्छा हो घमंड एक ऐसा है जो हमारे जीवनों को नीचे गिरा सकता है और गिराता भी है गिरा सकता नहीं गिराता भी है और इसलिए आज का जो मेरा शीरशक है वो इसी से संबंध है कि विनार्ष से पहले घमंड आ जाता है जियां और इसी संबंधित मैं आपके सामने परमेश्वर का बचन पढ़ना मांगता हूँ जो पाये जाता है नीती बचन उसका सोला ध्याय और अठारा पद विनाश से पहले गर्व और ठोकर खाने से पहले घमंड होता है ये परमेश्वर का बचन है और परमेश्वर जो बोलता है उसमें सो प्रतिशत सत्यता पाई जाती है क्योंकि परमेश्वर का बचन क्या है सत्य है आईए हम इसी को ध्यान में रखते हैं एक व्यक्ती था पुराने नियम में जिसके जीवन में ये घमंड इतना आगया घमंड से इतना चूर हो गया कि जिस गढ़े को उसने दुसरे के लिए खोदा था उसमें वही खुद गिर गया देखे शैतान का सबसे बड़ा पाप क्या था घमंड जो कि हम पढ़ते हैं पुराने नियम के किताबों में बहुत सुन्धर था सब कुछ था और उसने का मैं परमेशर के तुल्य हो जाऊंगा और ये करूंगा और वो करूंगा और तब परमेशर ने उसको नीचे गिरा दिया जिसको हम बोलते हैं शैतान लूसी पर उसका नाम था तो आईए इन बातों को ध्यान में रखते हम जो विश्वासी है हमें इन चीजों से सरतर्क रहना है और आईए हम उस विक्ति के बारे में जान जाएं जिसने घमन में चूर हो करके उसने अपनी आखें अंधी कर दी आत्मी करीती से और उसने नहीं देखा कि जो गठा उसने दुसरों के लिए खोदा था उसमें वो खुद ही नश्ट हो गया जी हाँ मैं और किसी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं बात कर रहा हूँ हमान की और ये हम पढ़ते हमान के बारे में पता नहीं आपने पराने नियम के कितने वेक्तियों को जानते हैं लेकिन हमान उसमें से एक था जो बड़ा प्रतिष्ठित पुरुश था और जो राजा जिरिक्स जो था परिज्या का आजकल का इरान है उस समय का परिज्या था तो पारस का जो राजा था उसका बहुत मुख्य प्रतिनिदी था और प्रतिष्ठित व्यक्ति था और राजा के बाद शायद उसी का नंबर आता लेकिन बहुत विकेट था, घमंडी था, दुष्ट था और हम उसके बारे में देखते हैं ये सब आपको मिलेगा यदि आप एस्तर की किताब को पढ़ें जी हाँ, एस्तर की किताब especially एक से साथ अध्याई पढ़ेंगे, तो आपको ये पूरा जो सच है एतिहासिक घटना आपके समझ में आ जाएगी कि विनार्श से पहले घमंड होता है और वही हुआ चलिए, आगे बढ़ते हैं मैं आपके लिए मैं पढ़ूंगा हामान के बारे में और उसकी क्या सबसे बड़ी परेशानियां थी पाए जाता है एस्तर की किताब और उसका तीन अध्याए एस्तर उसका तीन अध्याए एक से पांच पद जब मैं उसको पढ़ूंगा तो शायद आपको थोड़ा सा गयात हो जाएगा या शायद आप ने अगर स्टेडी किया है तो आपको याद भी हो जाएगा आ जाएगा चलिए इन बातों के बाद राजा जहर्ख जिरिक्स या चहिर्श ने अगागी हमदाता के पत्र हामान को उच्छ पद पर लगा दिया और उसको बहत्व देकर उसके लिए ने उसके साथ ही हाकिमों के शिहासों से उच्छ सिहासन ठे़ा दिया और राजा के सब करमचारी जो राजभवन के फाटक में रहा करते थे वे हामान के सामने जुक कर दनवत किया करते थे क्योंकि राजा ने उसके विशए ऐसी ही आग्या दी थी परंतु मुर्दकाय ने ना तो जुकता था और ना उसको दन्वत करता था तब राजा के कर्मचारी जो राजभवन के फाटक में रहा करते थे उन्होंने मुर्दकाय से पूझा तू राजा की आगया क्यों अलंगन करता है जब वे उससे प्रति दिन ऐसा ही कहते रहे और उसने उनकी एक नमानी तब उन्होंने यह देखने की इच्छा से की मुर्दकाय की यह बात चलेगी की नहीं हामान को बता दिया उसने तो उसको बता दिया था कि मैं यहुदी हूँ मतलब मुर्दकाय जो था वो यहुदी था जब हामान ने देखा कि मुर्दकाय नहीं चुकता और ना मुझको धन्वत करता है तब हामान बहुत ही कुरोदित हो गया जब राजा चेरश ने उसको एक उचापद दिया पदवनत्ति कर दी और लोगों को आगया दिया कि जब भी हामान इधर उधर जाता है लोग उसको जुक करके प्रणाम करें मतलब एक आदर देने के लिए तो सब तो करते थे भाई राजा की आगया है तो करना है नहीं तो भाई या तलवार इसे मार दिये जाएंगे लेकिन जो मर्दकाई था जो एक यहुदी था परमेशर को मानने वाला था वो बोला ना मैं मनुश्यों के सामने नहीं जुकता जैसे मैं आपके सामने पढ़ा अच्छा जब ऐसी बात हमान को पता पड़ी तो यो तो बहुत ही क्रोधित हुआ क्योंकि भे वो गर्व से घमंड से चूर हो गया था अब वो बोला कि मेरे अलावा और कौन है अगर ये यहुदी नहीं मानता है तो इसको मैं देख लूँगा हम लोग बोलते ना देख लेंगे हमारी ऐसी भाष़ा होती है और इस तरह की बाते हैं जब करते हैं तो घमंड आ जाता है और घमंड जब आ जाता है तो हमें ज़्यादा कुछ दिखाई नहीं देता है कि मैं क्या कर रहा हूं मैं क्या कर रही हूं क्योंकि हम लोग घमंड में अंधे से हो जाते हैं अब ये बात जब हमान को पहुंची तो बहुत उसके जीवन में बहुत ही वो हुआ, परिशान हुआ घमन आया, जब ये घमन से चूर हो गया, तो उसके जीवन में क्या आया? करवा हट आये, घ्रना आये, और यदि हम एसतर तीन अध्या आये, और उसके देखेंगे, छैसे पंदरा पद, तीन अध्या आये, छैसे पंदरा पद, तो वहाँ पर हम देखते हैं, कि उसने कुछ ऐसी योजना मनाए, ताकि वो अपनी घ्रना को, अपनी करवाहट को, मुर्दके और जितने यहूदी थे, उनको मरवारा ले, जब घ्रना आती है, करवाहट आती है, घमन आता है, तो हम एक दूसरे को नाश करने से चुकते नह हैं, हाँ, चली मैं पढ़ देता हूँ आपके लिए, छै पद जो हम देखते हैं, एस तर उसका तीन अध्या छै पद से, सुनिए क्या लिखा हुआ है, उसने केवल मुर्दकाए पर हाँच चलाना, अपनी मर्यादा के नीचे जाना, क्योंकि उन्होंने हामान को यह बता द मुर्दकाए के जाती जानकर विनाश कर डालने की युक्ति निकाली, मतलब सबको वो मार डालना चाहता था, मुर्दकाए तो विशेश करके वो मारना मांगता था, क्योंकि वो यहुदी था पहली बात और दूसरे बात यह है, कि उसके सामने जोगता नहीं था, घमन से अदार नाम 12 मेहने तक के एक और एक एक महने के लिए पूर अर्था चित्ठी अपने सामने डलवाई, और आमान ने राजा शाहर से कहा, तो राज के सब प्रांतों में रहने वाले देश, देश के लोगों के मद्द में तितर भितर और चित्की हुई एक जाती है, जिसके नियम और सब लोग के नियमों से भिन है, और राजा के कानूर पर नहीं चलते, इसलिए उन्हें रहने देना राजा को लाबदायक नहीं है, तो यदि राजा को स्वीकार हो, तो उन्हें नश्ट करने के आगए दी जाए, लिखी जाए, और मैं राज की भंडारियों के हाथ म मैं राज भंडार में पहुचाने के लिए, दस हजार की कर चांदे दूंगा, और इस प्रकार से राजा को उसने मजबूर करवा दिया, कि भई तुम्हें पत्र लिखो, और पत्र ये, और सब जगा पत्र लिखा के सब को बलवा दो, कि जो यहूदी है, जो दूसरे जो अन यहूदी आ जाते थे, सुनिए, आशा है कि आप इस बात को समझ रहें, अचा, इसके लिए एक और चीज उसने की, मुर्दकय को मारने के लिए, उसने एक फांसी का फंदा भी बना लिया, जो 75 फीट उचा था, आप जैसे कि आप इस चितर में देख रहे हैं, फांसी का फं में मैं इसको, अर्थाद मुर्दकय को, जो यहूदी था, फांसी पर चड़ा करके ही धम लोगा, तब मेरी, मुझे ठंडक मिलेगी, मुझे बदला लेने का मौका मिल जाएगा, जब मैं इसको मार डालूगा, अचा, मुर्दकय की एक बेटी थी, बेटी की रूप में थी, हाला कि मुर्दकय उसका अंकल था, वो राजा की पतनी बने हैं, और आप समझ के होंगे, उसका नाम था एस्तर, एस्तर जो थी, वो जब इसको पता पड़ा कि महामान इतना दुष्ट है, वो मुर्दकय को और यहूदीयों को मरवाना मांगता है, तो उसने कुछ ऐसी बात चली, जिससे की उसने परमेश्वर का बचन और यहूदीयों को बचाने के लिए, उसने अपसा सब कुछ वहाँ पर ने उचार कर दिया, एक राजा को देखने के लिए, जब तक कि वो कोई बुलाते नहीं उसको, अगर कोई आजाता ऐसे कि मैं राजा से मिलने में आया हू तो उसको मरवा डालते थे, जब तक भाईया, आपको परमेश्वर नहीं है, तो आप उसको डिरेक्टली राजा के सामने नहीं जा सकते थे, यह पुराने नियम थे राजा के, ऐसे कोई नहीं जा सकता था, उसके पास परमेश्वर होनी पड़ तब ही, वो जा सकता था, तो जो रानी थी उसके लिए भी बड़ा कठीन था एक दिन वो बड़े साहस करके राजा के पास पहुंचे उसने कहा कि मुझे आप से कुछ कहना है और फिर उसने प्लान बाद में बताया, ठीक है, हम उसमें नहीं जाएंगे कि हम वो अलग एक बहुत अच्छी कहानी है जिसे हम को बहुत कुछ सिख सकते हैं कैसे परमेश्वर अपने लोगों से अपनी मर्जी करवाता है, पूरी करवाता है, लेकिन हमारा जो ध्यान है, वो हमान के उपर है, ठीक है, कैसा वो घमंडी हो गया, कैसे वो मुर्दिकाए से गरना करता था, करवाध भरा हुआ था, और घमं मर्वा दिया जाना चाहता था, तो ये तो बात यहाँ पर हम देखते हैं, अब क्या हुआ, वेरी इंटरेस्टिंग बात ये है, कि एसतर को ये सब पता था, अच्छा राजा को पता, जो राजा चेरश था, उसको ये पता नहीं था, अच्छा राजा ने एक बात कही, कि मुझे नीन नहीं आ रही आज, और इसलिए, मैं कुछ जो इतिहास है, हमारे जो इरान का जो इतिहास है, परश्या का जो इतिहास है, उसको जड़ा पढ़के सुनाओ, मैं सुनना मांगता हूँ, और इस प्रकार से उसने, क्योंकि उसको नीन नहीं आ रही थी, तो ये चलो और निंदी आ रहे तो कुछ तो सुन लें, हो सकता निंद आ जाए, और हुआ ये, कि जब वो पढ़के सुना रहे थे, उसके लोग उसको, तब एक पॉइंट वहाँ पर आया, कि भई, एक वेक्ति ने राजा की जान बचाई, और वो पर हम देखते हैं, कि छिर्ष राजा जो था, जो एस्तर का पती भी था, उसने अपने मन में ठान लिया, कि मैं उस वेक्ति को जरूर इनाम दूँगा, और उसने कहा, हमान से कहा, आप मुझे बताओ हमान जी, अब बहुत बोदिमान है, क्या करना चाहिए ऐसे वेक्ति को, जो राजा का जान बचाएं, और उसको अभी तक कोई नाम नहीं मेला, तो हमान वो सोच रहा था, कि भाईया, ये राजा मेरे इबारे में सोच रहा है, जबकि राजा के मन में, कौन सोच रहा था, मुर्दखः के बारे में सोच रहा था, अच्छा, मुर्दखः के, जो हमान को ये बात बिल्कुल पता नहीं थी, कि राजा मुर्दखः के बारे में बात सोच रहा है, हमान तो अपने बारे में सोच रहा था, वल्ले ये मेरे बारे में सोच रहा भई, कि ये मुझे इनाम देगा तो और भी खुश हो गया और गर्व से भर गया आपको पता है ज़्यादा कहानी लंबा न करते हैं आप इसको पढ़ लीजिए एस्तर उसका एक अध्याय से साथ अध्याय तक आप जरूर इसको पढ़ लीजिए हुआ ये कि अंत में ये जब पूरी कहानी आगे बढ़ती है तो एस्तर ने फिर पूरी बात बता दी कि जब दूसरी बार खोब अच्छा खाना पेना के लिए बुलाया गया कि ये एक वैक्ति है जो सब यहुदी लोगों को मरवाना चाहता है राजा बड़ा गुसा हुआ बोला कौन है वो वैक्ति बोला अरे ये वैक्ति हमारे साथ ही बैठा हुआ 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 हुमान है राजा ने तूरं ताग्या दी हामान को उसी फासी के फंदे पर चढ़ाया जाए जिसने हामान ने उस फासी के फंदे को मुर्धकाए के लिए बनवाया था चलिए मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ साथ अध्याए ठीक है और उसका नौ और दस पद मैं आपके लिए पढ़ता हूँ साथ अध्याए एस तर उसका साथ अध्याए नौ और दस पद तब राजा के सामने उपस्थित रहने वाले खोजों में से हरवाना नाम एक ने राजा से का हामान को यहां पचास हात ऊुचा फांसी का खंबा खड़ा है जो उसने मोरदकै के लिए बनवाया है जिसने राजा के हित की बात कही थी राजा ने कहा उसको उसी पर लटका दो किसको लटका दो हामान को लटका दो जिसने दुसरों के लिए फासी का फनाया था आज वही हामान उस फासी के फन्दे पर लटकाया जा रहा है दस पर तब हामान उसी खंबे पर जो उसने मुर्दकाई के लिए तयार करवाया था लटका दिया गया इस पर राजा की जल जलाहत ठंडी हो गई विनाश्ट से पहले घमंड जो दुसरों के लिए गड़ा खोदता है उसमें ही वो गिर जाता है ये घमंड है उसे पता नहीं था कहां जा रहा हूँ चूर था गवंड से जिस फासी के फंडे को उसने दुसरों के लिए बनाया था मुर्दकाई के लिए बनाया था और अभी तक यही सोच रहा था राजा बड़ा प्रसन है उससे उसी राजा ने उसको उसकी कुरूता के लिए उसके घमंड के लिए उसके कपट के लिए उसके च्छल के लिए उस फंडे में उसी को फसाया और जैसे देख रहा है हामान जो शब्द लिखा हुआ है इस चित्र में फासी का फंडा हामान को दिया गया ये एक इतिहासिक घठना आज हम देखते हैं एस्तर की किताब में आप जरूर एस्तर की किताब को प्रियो विशेश करके पहले अध्याय से ले करके साथ अध्याय तक आपको पूरी कहाने आपको वहाँ पर मिल जाएगे इसलिए मेरे प्रियो आए हम घमण ना करें घमण ना करें परमेश्वर का वचन क्या कहता है लिखा हुआ है जेम्स याकूब की पत्री और उसका चार अध्याय और उसका छै पद याकूब की पत्री उसका चार अध्याय और छै पद यहां पर इस प्रकार से लिखा हुआ है वह तो और भी अनुग्रह देता है इस कारण लिखा है परमेश्वर अभिमानियों से विरोध करता है पर नम्रों पर अनुग्रह करता है देखिए नम्र बनना है परमेश्वर चाहे हमें कैसी भी चीज़े दे हम किसी भी कोई भी ऐसे आउधे में हो और हमें खुब अच्छा सब कुछ मिला है हम घमण ना करें हम परमेश्वर को नम्रहो करके उसको धन्यवाद दें और दूसरों के सामने भी हम नम्रता का वहवार करें हामान के समान नहीं वो क्रोज से और घ्रणा से और घमण से इतना चूर हो गया था कि वो दूसरे को फासी पर चड़ाना मांगता था हुआ ये परमेश्वर ने ऐसा पुरा जैसे बलते हैं पत्ता फेका जिसमें आग जो हामान है उसी गढ़े में उसी फंदे में खुद फस गया मेरे प्रियो मेरे साथ और आपके साथ ऐसा नहों है ना आईए हम इस स्टोरी से इस कहानी से सीखें कि हम घमण न करें कहीं हमारा नाश ऐसा नहों शायद ऐसा नहों लेकिन परमेश्वर अभिमानियों का विरोध करता है और मैं अपने आप से और आप से यही बात करता हूँ नम्र बनो क्योंकि परमेश्व चायता है धन्य है वे जो मन के धीन है हाँ, आईए अपने मसीजी बन में हम नम्रता दिखाएं